नमस्तार स्वागत है आपका अभिंद भारत में मैं आपके साथ साक्षी गुपता आईए बढ़ाई मध्यप्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा की नेता उमा भारती की पहली पहचान प्रवचन करता के तौर पर रही है मगर उन्होंने अप्रवचन देना छोड़ दिया है आखिर उन्होंने प्रवचन देना क्यों छोड़ा इसकी वज़ा का खुलासा उन्होंने यहां रविवार को किया उमा भारती ने चर्चा के दौरान तहा मन कर्म और वचन में जब समानता नहीं रही तब मैंने प्रवचन करना छोड़ दिया, क्योंकि मैं जो कहती हूं उस पर अमल नहीं कर पाती, मैं कहती हूं क्रोध मत करो, मगर मुझे क्रोध आता है, मैं कहती हूं अहंकार मत करो, मगर मैं अहंकारी हूं और मैं कहती हूं कि सुक्सुविधा से दूर रहो, मगर मुझे अच्छी अच्छी गारि विज्याराजे सिंधिया के जरिये विश्व हिंदू परिशत से जुड़ी वह जब बहुत छोटी थी। उनके पास लोग आकर सवाल जवाब करते थे। उन्होंने कहा, बचपन से ही मैं अध्यात्म से जुड़ी हुई हूँ। मुझे लोग चमतकारी बालिका कहते थे इससे पहले, भारतिय जन्ता पार्टी भाजपा की वरिष्ठ नेता और मध्यप्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने बीते 9 जन्वरी को कॉंग्रिस और वामदलों पर राम जन्मभूमी आंदोलन के दौरान विशाक माहौल बनाने का आरोप लगाया, उन्होंने साथ ही सलादी की कॉंग्रिस और वामदलों के नेताओं को प्राइश्च के तौर पर बिना निमंत्रन के अयोध्या में बन रहे राम मंदिर में जाना चाहिए, राम मंदिर आंदोनन की हिस्सा रही, उमा भारती ने उन दिनों को याद करते हुए कहा कि देश के पहले प्र प्रद्वन्स हुआ भारती ने दावा किया कि उन्नीस सौ उन्चास में रामला के प्रकट होने से पहले भी अयोध्या के विवादित धाचे में नमाज नहीं पड़ी जाती थी, उन्होंने कहा, उस समय ततकालीन प्रधान मंत्री, नहरू ने मुसल्मानों को खुश करने के लिए परिसर को बंद करने और हिंदूों को खुश करने के लिए सुभा और शाम पूजा की अनुमती देने का फैसला किया, नहरू द्वारा हिंदूों और मुसल्मानों दोनों को खुश रखने के लिए शुरू की गई परंपरा 6 दिसंबर को धाचा विध्वन्स का कारण